नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं Vindhya Times. प्रदेश में रेलवे की विकास परियोजना के लिए साल 2024-25 में 15,000 करोड़ से अधिक का बजट आवंटित किया गया। इसकी जानकारी रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने दी है। अगले वित्तीय वर्ष में रेल को 2.52 लाख करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान किया गया है, जो अभी तक का सर्वाधिक है। रेलवे ने आधुनिकीकरण और यात्री सुविधाओं में विस्तार पर विशेष फोकस किया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने गुरुवार को संसद में अंतरिम बजट प्रस्तुत किया है। इस बजट में भारतीय रेल के लिए किए गए प्रावधानों के बारे में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने वर्चुअल माध्यम से बताया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में विगत 10 वर्षों में रेलवे के विकास के लिए रणनीति में बदलाव कर अधिकाधिक निवेश कर बल दिया गया है। इसमें रेलवे की क्षमता, बुद्धि, आधुनिकीकरण, संरक्षा और यात्री सुविधाओं की ओर अधिक ध्यान दिया गया है। उन्होंने बताया कि साल 2024-25 में रेलवे को 2.52 लाख करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान किया गया है, जो अभी तक का सर्वाधिक है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट प्रस्तुतिकरण करते हुए घोषणा की कि रेलवे में तीन बड़े कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। इसमें एनर्जी, मिनरल और cement corridor, high traffic density corridor और पोर्ट कनेक्टिविटी कॉरिडोर बनाया जाएगा। इन कॉरिडोर के माध्यम से देश में आर्थिक विकास का बल मिलेगा। इसके साथ ही चालीस हजार कोच को वंदे भारत के मानक के अनुरूप तैयार किया जाएगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने Madhya Pradesh के बारे में रेलवे के बजटीय प्रावधान की जानकारी दी। उन्होंने बताया, Madhya Pradesh राज्य बहुत बड़ा प्रदेश है। साल 2009 और 14 तक Madhya Pradesh को औसत बजट मात्र 632 करोड़ रुपए प्रतिवर्ष मिलता था, जिसे प्रधानमंत्री के नेतृत्व में वर्ष 2024-25 में बजट में बढ़कर 15,143 करोड़ रुपए मिल गए हैं। यह अभी तक का Madhya Pradesh के लिए सर्वाधिक बजट आवंटन है। रेल मंत्री ने बताया कि Madhya Pradesh में रेल कार्य बहुत तेजी से हो रहा है। अश्विनी वैष्णव ने बताया कि प्रदेश में सतहत्तर हजार करोड़ रुपए के निवेश से बहुत तेजी से कार्य किए जा रहे हैं। Madhya Pradesh में 100 फीसदी रेल लाइन का विद्युतीकरण हो गया है। 80 रेलवे स्टेशनों को अमृत स्टेशन योजना के तहत पुनर्विकसित किया जा रहा है। Madhya Pradesh में रेलवे ट्रैक पर नौ सौ बहत्तर फ्लाईओवर और रोड अंडरब्रिज का निर्माण किया गया है। इसके साथ ही स्थानीय उत्पादकों को बढ़ावा देने के लिए एक स्टेशन एक उत्पाद की उनहत्तर स्टॉल संचालित हो रही हैं। रेल मंत्री ने बताया कि स्टेशन पर बहुत अधिक फुटफॉल रहता है, जिससे स्थानीय उत्पादकों को अच्छा रिस्पांस मिल रहा है और स्टॉल संचालकों की आमदनी में बढ़ोतरी हो रही है।
अश्विनी वैष्णव ने Madhya Pradesh में रेल परियोजना को पर्याप्त बजट के माध्यम से लक्षित समय में पूरा करने की बात भी कही।